सो ये है Husky. इंडिया में जो आज के दिन इतना ह्यूमिड हो रखा है, हम लोग इतने पसीने में हैं, क्या ये Husky इंडिया में या दिल्ली में सर्वाइव कर सकता है? ये है एक बहुत ही ज़्यादा कंट्रोवर्शियल टॉपिक जिसके लिए अक्सर लोग कहते हैं, यहाँ तक कि एनजीओ वाले कहते हैं कि these dogs are not suitable for climate of Delhi. लेकिन यहाँ आप देख रहे हैं कि मुझे पसीना आ रखा है, but our very own husky over here, he is quite comfortable. Come on, चलो, गुड बॉय, यस। अभी आप वीडियो में देख रहे होंगे कि ये आराम से वॉक कर रहा है, ज़्यादा पैंट नहीं कर रहा, लेकिन इसके पीछे कारण क्या है तो हम बताएंगे पॉइंटर्स में कि आप अपने Husky को इस वेदर में भी किस तरह ऐसा रख सकते हैं बिना बाल काटे और इसी सुंदर हालत में। तो सबसे पहले पॉइंटर पे आते हैं कि Husky को इंडिया में रखना कैसे है या फिर दिल्ली में रखना कैसे है। सबसे पहली चीज़, आपके पास एक कूलर या एटलीस्ट एक एसी घर पे होना चाहिए जहाँ पे आपका Husky आफ्टर वॉक रिलैक्स करेगा। 24 आवर्स इसको एसी में रखना is dangerous. हम इसको 24 आवर्स एसी में नहीं रखते हैं, we keep him in cooler, क्योंकि इसका जो बॉडी है वो अब अडेप्ट कर चुका है इन हालातों के लिए। ना ये ज़्यादा पैंट करता है, ना ज़्यादा थकता है, और आप वीडियो में देख ही सकते हैं ये कितना भागता है। अगर आपने Husky को आप 24 घंटे एसी रखते हैं तो फिर उसकी इम्यूनिटी डेवलप नहीं होगी और चाहे आप किसी भी देश में हो वहाँ पे आपका Dog अच्छी तरह सर्वाइव नहीं कर सकता। अब आते हैं सेकेंड पॉइंट पे कि इस वेदर में डाइट क्या देनी चाहिए Husky को। डाइट जो होती है, डाइट के अंदर आप इसे सुबह शाम दही दीजिए, मट्ठा दीजिए, लस्सी दीजिए, विदाउट सॉल्ट और विदाउट शुगर। उसके अंदर साथ में लंच और डिनर में इसको चिकन एंड राइस दीजिए with lot of green vegetables. उससे क्या होगा, इसका गट क्लीन रहेगा। हम लोगों का भी जब गट क्लीन नहीं होता तब हम लोग ज़्यादा इरिटेटेड रहते हैं, परेशान रहते हैं, वैसे Dogs भी परेशान रहते हैं। आजकल मेरे पास बहुत सारे लोग आते हैं, कहते हैं कि हम अपने Dog को वीगन बनाना चाहते हैं या वेजिटेरियन बनाना चाहते हैं। वो पॉसिबल नहीं है क्योंकि इनको भी नॉनवेज की ज़रूरत होती है, चाहे सर्दी हो या गर्मी। कारण इनका जो स्टमक है उस चीज़ को प्रोसेस कर सकता है। सो अगर आप अपने Dog को अच्छी डाइट देते हो तो आपका Dog किसी भी वेदर में सर्वाइव कर सकता है। अब आते हैं तीसरे पॉइंट में कि आपके Dog को वर्कआउट कैसे देनी चाहिए और कितनी देनी चाहिए।
इस वेदर में आपको अपने Dog को एटलीस्ट अर्ली मॉर्निंग 5 बजे उठ के निकालना चाहिए। 5 से लेके 7 बजे का टाइम जो होता है वो अपने Husky को या अलास्कन मैलाम्यूट को वो टाइम दीजिए जिसके अंदर वो वॉक कर पाए, भाग पाए, खेल पाए। उससे क्या होगा, उसका ब्रेन जो है काम रहेगा और वो पूरे दिन सोता रहेगा। इससे क्या होगा, आपका जो Dog है काफ़ी ईजीली अपना पूरा दिनचर्या बिता सकता है, हेल्दी रहेगा। और रात को उसे निकालना है आपने मिडनाइट या शाम को भी अगर आप निकालते हैं 7-8 बजे के बाद अपने Husky को बाहर निकाल सकते हैं। अब आते हैं इसके नेक्स्ट पॉइंटर पे, जो कि है इसका इतना सुंदर फर। अक्सर हम वेट पे जाते हैं या ग्रूमर्स पे जाते हैं, जो कि अक्सर नकली ग्रूमर्स होते हैं हमारे दिल्ली में। वो क्या करते हैं, Husky को लायन बना देते हैं, सर पे बाल छोड़ देते हैं, पूंछ पे इतना सा गुच्छा छोड़ देते हैं। लेकिन आप देख सकते हैं यहाँ पे इसका फर कितना अच्छा है एंड बिल्कुल कोई भी डैंड्रफ नहीं है, कुछ नहीं है। यहाँ तक इसके बाल भी नहीं झड़ रहे, as you can see over here, कोई बाल नहीं झड़ रहा है इसके अंदर। कारण इसको डेली 2 टाइम ग्रूमिंग मिलती है। अगर आपने अपने Husky को बाल कटवा रखा है तो वो अपना टेम्परेचर मॉडल अप नहीं कर पाएगा। हस्कीज एक ऐसी ब्रीड होती है जो अपना मेटाबॉलिज्म स्लो भी कर सकते हैं टेम्परेचर के अकॉर्डिंग। सो मेक श्योर आप अपने Husky के बाल ना कटाएं और दिन में एटलीस्ट 2 बार उसकी ग्रूमिंग करिए। 4 चीज़ें आपको करनी है और ये 4 चीज़ें करते ही आपका जो Husky है इस तरह रहेगा दिल्ली के ह्यूमिड वेदर में, जहां मैं पसीनों में तरबतर हूं, लेकिन मेरा जो Husky है he is chilled out and enjoying the time. और अगर आपके Husky को कोई भी इशू आता है रिगार्डिंग ट्रेनिंग या कोई भी चीज़, जस्ट कॉन्टैक्ट अस, मुझे आप कॉल करिए, हमारा नंबर यहीं रखा हुआ है। Just give us a call, we are just a call away from you. So फिर मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक मैं अभिनव कृष्ण AKA dog daddy आपको बाय कहता हूँ।